कल पटना के civil court में एक बम फट गया। बम फटने से तीन पुलिसकर्मी घायल हो गए और उसके बाद जब एसआई साहब पटना के civil court से वापस जा रहे थे, तब उन्होंने जज साहब को कहा कि एक और बम है जो अंदर रखा हुआ है। और उसके बाद जो बवाल हुआ, उसी बवाल का विवरण करने के लिए हम यहाँ चले आए। अब सुनिएगा ध्यान से कि कल क्या हुआ था। पटना के पटेल छात्रावास में बम का विस्फोटक बरामद हुआ था। उसी को कोर्ट में प्रोड्यूस करने के लिए कदम कुआं के थाना से स्टील के डब्बा में दो तीन डब्बा में भरकर उसको ले जाया गया और उसके बाद एक फट गया। अब फटने के बाद वहाँ अफरा तफरी मच गई। अफरा तफरी ऐसी मची कि लोग इतने डर गए कि लोग इस बात की गुहार लगाने लगे कि बम को डिफ्यूज कर दीजिए। और उसके बाद पटना बम दस्ता के तरफ से कहा गया, जो बम का जो दो तीन आदमी एक्सपर्ट गया था, कि हमको तो बम डिफ्यूज करने आता ही नहीं है। जज साहब बोले कि ऐसा कैसे हो सकता है? तो भाई साहब बोले कि नहीं नहीं, हमको बम डिफ्यूज करने नहीं आता है, जब एटीएस आएगी तो बम डिफ्यूज करेगी। एटीएस माने होता है एंटी टेररिज्म स्क्वाड। अब उन लोग के आने का इंतजार हो रहा था और तीन पुलिसकर्मी पहले बम के जो एक्सप्लोजन हुआ था उससे घायल हो गए थे। और कदम कुआं के एसआई साहब जब उन तीन पुलिसकर्मियों को लेकर जा रहे थे तो उन्होंने कर दी, कह दिया कि स्टील के डब्बे में विस्फोटक अभी भी अंदर रखा हुआ है। मतलब patna civil court के अंदर दो डब्बा जिंदा एक्सप्लोसिव वहां रखा हुआ था। जिंदा इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि वो कभी भी फट सकता था। उसके बाद जब पूछा गया बम दस्ते से कि आप इसको डिफ्यूज कर दीजिए, तो उन लोगों ने कहा कि हम लोगों को ये डिफ्यूज करना आता होता है नहीं, इसीलिए हम लोग एटीएस का इंतजार कर रहे हैं और जब एटीएस आएगी तो इसको डिफ्यूज किया जाएगा। उसके बाद अंदर कोर्ट में कोई नहीं गया। कोर्ट में कोई इसीलिए नहीं गया क्योंकि सबको डर लग रहा था कि कुछ ना कुछ हो जाएगा। और उसके बाद जब खबर का तहकीकात किया गया तब यह मालूम पड़ा कि नियम यह होता है कि कोई भी एक्सप्लोजिव अगर वो जिंदा होता है तो आप उसको कोर्ट में पेश नहीं कर सकते हैं। पटना पुलिस कैसे जिंदा एक्सप्लोसिव को डब्बों में भरकर कोर्ट में पेशी के लिए ले गई, ये समझ से परे है। वहां के अफसर ये कह रहे थे कि देखिए वो एक्सप्लोसिव था ही नहीं, वो तो पाउडर था, अब पाउडर कैसे फट जा रहा है इसका भी जांच होना चाहिए। और उसके बाद जब थाना प्रभारी से पूछा गया कदम कुआं के, तो थाना प्रभारी सब कहते हैं कि देखिए वो एक पाउडर था और स्टील के डब्बे में भरकर हम लोग वो पाउडर कोर्ट में ले जा रहे थे और उसमें घर्षण हो गया, मतलब उसको घिस गया गया ले जाने में, और उसके दौरान वो फट गया। फट गया तो तीन पुलिसकर्मी घायल हो गए। और फटा तो सिर्फ एक डब्बा फटा, दो और डब्बा था एक्सप्लोसिव का जो कोर्ट के अंदर रखा हुआ था। और जैसे ही ये खबर मिली पूरा कोर्ट खाली हो गया और सब लोग बाहर खड़े होकर इस बात का इंतजार करने लगे कि एटीएस आएगी, उसको डिफ्यूज करेगी। और इसके बाद जब मानवजीत सिंह ढिल्लों से पूछा गया कि भाई साहब ऐसा कैसे हो गया, तो साहब ने कहा कि देखिए वो कोई बम तो था नहीं कि हम लोग उसको डिफ्यूज करते, वो तो सिर्फ पाउडर था। पाउडर को डिफ्यूज बताइए कैसे किया जाएगा, मतलब पाउडर को डिफ्यूज किया ही नहीं जा सकता है। और इसका उपाय यह है कि उसको अगर सही तरीके से ले जाया गया होता तो वो नहीं फटता, लेकिन फट गया तो पुलिस वाले गुनहगार हो गए। फटने के बाद किसी को यह पता भी नहीं चल रहा था कि ये फटा कैसे है। कोई बोला कि घर्षण से फट गया, कोई बोला गर्मी से फट गया, कोई कुछ बोला।
लेकिन मिला जुला कर स्थिति ये रही कि पटना civil court में उसके बाद कोई अंदर घुसा ही नहीं। सबको ये लग रहा था कि कब बम फट जाएगा इसका कोई पता नहीं है और अंदर जाने से सब लोग डर रहे थे। बहरहाल आप इससे जज कर सकते हैं कि पटना की पुलिस और पटना की बम विरोधी जो दस्ता है वो कितनी चालाक है, कितनी निपुण है। वो लोग इस बात का दावा करते हैं कि हम वर्ल्ड क्लास फोर्स रखे हुए हैं। वर्ल्ड क्लास फोर्स एक एक्सप्लोजन के पाउडर से डर जा रहा है और कह रहा है कि हमको पता ही नहीं कि डिफ्यूज कैसे होगा। तो सोचिए कि हमारा बिहार कितना डेवलप हो गया है। बाकी पटना के civil court में जो हुआ वो बहुत दुखद था, ऐसा नहीं होना चाहिए। पुलिस को इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि आगे से ऐसी गलती ना हो, वरना हो सकता था किसी की जान भी चली जाए। बाकी खबर यहां समाप्त होती है। आप क्या सोचते हैं पटना पुलिस के बारे में कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। मेरा नाम प्रशांत राय है, आप Janta Junction देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।